धनपतगंज में सोनू मोनू की हार पर फायर संतोष पाण्डेय। सोनू मोनू की ठोकी पीठ, गंदी राजनीति करने वालों को अल्टीमेटम। भद्र परिवार के समर्थकों को संदेश, निराश मत हो, 2027 में बदलेगा सियासी परिवेश। धनपतगंज ब्लॉक प्रमुख के उपचुनाव में भाजपा विधायक विनोद सिंह ने बाहुबली सोनू मोनू का दबदबा खत्म कर अपना झंडा गाड़ दिया। भाजपा प्रत्याशी पार्वती सरोज के प्रमुख बनने के बाद जहां विनोद सिंह खुशी से गदगद हैं और सोनू मोनू पर फायर हैं, वहीं आजादी के बाद पहली बार प्रमुख पद परिवार से जाने पर पूर्व विधायक चंद्रभद्र सिंह सोनू और पूर्व प्रमुख यशभद्र सिंह मोनू ने चुप्पी साध ली है। लेकिन चुनाव के नतीजे आने के बाद पूर्व विधायक संतोष पाण्डेय ने फेसबुक पर पोस्ट लिखा, न सिर्फ शासन प्रशासन पर सवाल खड़े किए बल्कि सत्ता बल के खिलाफ होने के बावजूद उनतालीस वोट पाने पर सोनू मोनू की तारीफ भी की और भद्र परिवार के समर्थकों को निराश न होने की सलाह देते हुए कुछ नेताओं को 2027 का अल्टीमेटम दे दिया। संतोष पाण्डेय ने लिखा, धनपतगंज प्रमुख उपचुनाव में पूर्ण रूप से सुनियोजित तरीके से सत्ता का दुरुपयोग करके मुकदमे में फंसाकर अंधाधुंध पैसे और सरकारी मशीनरी के दम पर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी स्वर्गीय पूर्व विधायक इंद्रभद्र सिंह जी की पत्नी और पूर्व विधायक चंद्रभद्र सिंह सोनू और छोटे भाई पूर्व प्रमुख यशभद्र सिंह मोनू की माता श्रीमती उषा सिंह जी को बदले की भावना से पराजित करवाना जनपद sultanpur के इतिहास में गंदी राजनीति के बीज बोने जैसा है। एक सम्मानित परिवार की बुजुर्ग मां के खिलाफ जिस तरीके से शासनिक और प्रशासनिक कुचक्र रचा गया है, अत्यंत ही निंदनीय व लोकतांत्रिक हत्या और सामाजिक सद्भाव पर कुठारघात है। फिर भी सत्ता के नंगा नाच के आगे भद्र बंधुओं को उनतालीस क्षेत्र पंचायत सदस्यों के समर्थन प्राप्त हुए, जो कि उनकी जन सेवा और जन समर्थन को प्रदर्शित करता है। भद्र परिवार के समर्थकों और चाहने वालों को हताश निराश होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। 2027 में sultanpur की सम्मानित जनता जनार्दन सत्ता के मद में चूर जनपद के तथाकथित नेताओं को जवाब जरूर देगी। आपको बता दें कि संतोष पाण्डेय ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भद्र बंधु सोनू मोनू को सपा ज्वाइन कराकर मेनका गांधी को बड़ा झटका दिया। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि मेनका की हार में सोनू मोनू के वर्चस्व ने बड़ी भूमिका अदा की है। फिलहाल मेनका की हार से सोनू मोनू की खुशी ज्यादा दिन तक नहीं चली और विनोद सिंह ने फिर भद्र बंधु को करारा झटका दिया। हालांकि अब सोनू मोनू के साथ सपा का साथ है। Bureau report, NTTV Bharat.
देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों से रूबरू होने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल NTTV Bharat.